स्वागत है आपका Indian Foods with Usha में। आज हम बनाएंगे सांभर और साथ में सॉफ्ट स्पॉन्ज इडली। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सांभर बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लें और इसमें चार चम्मच अरहर या तुअर का दाल डाल दें। सांभर हम चार लोगों के लिए बना रहे हैं। आधा कप पानी डाल देते हैं। दाल को हाथ से रगड़ते हुए अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं और इसके गंदे पानी को हटाकर छान लेते हैं। तो दाल को हमने इस तरह से सूखा कर लिया है, इसे मिक्सर जार में डाल देते हैं और दरदरा पीस लेते हैं। दाल का हमें पेस्ट नहीं बनाना है। इस तरह से हमने दाल को दरदरा पीस लिया है। सूजी से थोड़ा सा मोटा दाल है। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, सबको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। बाउल में निकाल करके इसे पाँच से दस मिनट के लिए अलग छोड़ देते हैं फूलने के लिए। यहाँ हमने बाउल में दस ग्राम इमली लिया है, इमली के बीज को बाहर निकाल दिया है। दो से चार चम्मच गर्म पानी डाल देते हैं और इसे भी साथ में फूलने के लिए अलग रख देते हैं। अब हम सब्जियों को काट लेते हैं। तो यहाँ हमने 50 ग्राम लौकी लिया है, जिसका छिलका हटा दिया है। एक टुकड़ा पपीता लिया है, इसका भी छिलका हटा दिया है। दो टमाटर, दो प्याज, एक बैगन और एक हरी मिर्च लिया है। एक स्टिक हमने सहजन लिया हुआ है। तो लौकी को मोटे मोटे पीस में काट लेते हैं। इस तरह से सब्जियों को हमें बारीक नहीं काटना है। साथ में पपीता काट लेते हैं। बैगन को छः टुकड़ों में कर देते हैं। प्याज को चार टुकड़ों में, तो अगर आप प्याज नहीं खाते तो इसे ना डालें। हरी मिर्च को काट देते हैं। सहजन को काट करके इस तरह से इसके हल्का सा छिलका इसे उतार लेते हैं, इसका कड़वापन खत्म हो जाएगा। टमाटर को चार टुकड़ों में काट देते हैं और एक टमाटर को बारीक काट लेते हैं। सब्जियों को काट कर हमने अलग रख दिया। यहाँ हमने आधा कप सूजी लिया हुआ है, बारीक वाला सूजी है। इसे मिक्सर जार में डाल देते हैं और एक बार इसे क्रश कर लेते हैं या पीस लेते हैं। इस तरह से हम इसे बारीक पीस लिया। यहाँ हम आधा कप दही डाल देते हैं। तो जितना हमने सूजी लिया है उतना दही ही डालना है और दोनों को एक साथ मिला करके पीस लेना है। इसे बाउल में निकाल दें। थोड़ा सा जार को धुल करके पानी डाल देते हैं, अच्छी तरह से फेंट लेते हैं और बैटर को फूलने के लिए पाँच मिनट के लिए ढककर अलग रख देते हैं। दाल को चेक कर लेते हैं। इसे नाखून से काट करके देख लें, दाल अच्छी तरह से फूल चुका है। इमली को छान करके इसका पानी अलग कर दें। गैस चलाकर कुकर गर्म करें और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दें। तेज आंच पर सभी सब्जियों को डाल करके एक मिनट तक भून लेना है। स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक डाल दें, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें। इसे भी अच्छी तरह से मिला लें। टमाटर डाल दें और टमाटर को भी साथ में भून लें। दाल को भी डाल देते हैं और सब्जियों के साथ दाल को एक मिनट तक, दाल सूखा होने तक हमें भूनना है। दो कप पानी डाल देते हैं। तो पानी हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो प्रेशर कुकर से बाहर निकल जाएगा। ढक्कन लगा दें और मीडियम फ्लेम पर दो सीटी आने तक दाल को पका लेते हैं। तो जब से दाल हमारा पकता है, एक तरफ हम पतीला रख देते हैं पानी गर्म होने के लिए।
इडली के बैटर को चेक कर लेते हैं, यह गाढ़ा हो चुका है, सूजी अच्छी तरह से फूल चुकी है। थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं और इस तरह से फेंट लेते हैं। तो हमें बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर नहीं चाहिए। स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक डाल दें, इसको अच्छी तरह से मिला दें और ये बैटर तैयार है। यहाँ हमने मिनी इडली स्टैंड लिया है, सबको ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस कर लेते हैं। और यहाँ हमने इनो का एक पाउच लिया है, एक चम्मच इनो पाउडर डाल देते हैं और एक चम्मच इसके ऊपर पानी डाल देते हैं। इनो को एक्टिवेट होने के लिए दोनों को अच्छी तरह से मिलाकर फेंट लेते हैं और एक से दो चम्मच बैटर हम इडली स्टैंड में डाल देंगे। तो बहुत कम डालेंगे तो इडली बहुत चिपकी चिपकी बनेगी। इसका ऊपर से ढक्कन लगा दें। पानी उबल रहा है, इसमें इडली स्टैंड को रख दें और 10 मिनट पर तक मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना है। इडली तैयार है, चेक कर लेते हैं, यह पक गई है। अब इसके ऊपर कपड़ा डाल दें, गैस ऑफ कर दें और ढक्कन लगाकर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। गैस ऑन कर लें और दाल को दो से तीन मिनट तक पका लें। एक कप गर्म पानी डाल दें और दो चम्मच सांभर मसाला पाउडर डाल दें। तो यह होममेड सांभर मसाला पाउडर है, इसे अच्छी तरह से मिला दें। इमली वाला पानी डाल दें, इसे भी अच्छी तरह से साथ में मिला लें और दो से तीन मिनट तक दाल को हम गाढ़ा होने तक पकाएंगे। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दें। तो पाँच मिनट तक हमने सांभर को पका लिया है। सांभर पूरी तरह से तैयार है। गैस ऑफ कर दें और इसे एक बाउल में निकाल लें। तो बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसान तरीके से सांभर तैयार हो जाता है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इस तरह से एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सांभर पूरी तरह से रेडी है। अब इसमें एक चम्मच हम गुड़ वाला पाउडर डाल देते हैं। आप इसी जगह पर चीनी भी डाल दें, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अब हम तड़का पैन गर्म करेंगे और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल, आधा चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच राई डाल देते हैं, आधा चम्मच हींग डाल देते हैं और 10 से 15 करी पत्ते डाल देते हैं। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं। आप चाहे तो खड़ा लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। गैस ऑफ कर दें और सांभर पर तड़का लगा लें। अब हम इडली को चेक कर लेते हैं। तो इडली पूरी तरह से ठंडी हो गई है। अब इसके प्लेट को अलग कर देते हैं। सारे प्लेट को हम अलग निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। और जब इडली ठंडी हो जाएगी तभी इसे हम बाहर निकालेंगे, नहीं तो इडली टूटने लगेगी या तो हाथ में चिपक जाएगी। तो इडली पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है। यहाँ हमने कांटा चम्मच लिया है, इसके पीछे वाले भाग से इस तरह से चारों तरफ से हम इडली को घुमाते हुए निकाल लेंगे। और ये देखिए, बहुत ही आसानी से इडली बाहर हो गया और यह काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी स्पॉन्जी बना हुआ है और काफ़ी जालीदार। यह इडली आपको दो से तीन घंटे के बाद इतनी ही सॉफ्ट मिलेगी। इसे तोड़ करके दिखाती हूँ, ये देखिए। तो इसी तरीके से आप सारी इडलियों को बाहर निकाल लें। आप चाहें तो इसे हाथ से ही अच्छी तरह से घुमाते हुए बाहर निकाल सकते हैं।
ये देखिए, इस तरह से आप इडली और सांभर बनाइए और कमेंट बॉक्स में हमें बताएं कि आपको यह कैसा लगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।